बहुजन समाज के लोगों के चेहरों पे हंसी देने वाले थे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, लेकिन वो अपने जीवन में बहुत कम मुस्कुराए। इसका क्या विशेष कारण था? आज हमारे साथ हैं Shanti Swaroop baudh जी, जो बहुत अच्छे चिंतक हैं बहुजन समाज के। उनसे हम लोग पूछते हैं। शांति स्वरूप जी, बाबा साहब अपने जीवन में बहुत कम मुस्कुराए, इसका क्या कारण था? जो दूसरों को खुशियां देके चला गया और वो अपने चेहरे पे हंसी नहीं लाते थे, इसका क्या विशेष कारण था?
ये तो एक जगत प्रसिद्ध कहानी है कि दीपक सारी दुनिया को रोशन करता है मगर उसके खुद के नीचे अंधेरा होता है।
जी।
बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की ये मान्यता थी कि जिसका समाज दुखी हो उसका नेता कभी भी सुखी नहीं हो सकता, उसके चेहरे पर मुस्कान कभी भी शोभा नहीं दे सकती।
नहीं दे सकती।
ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर सीधा सा फार्मूला था। एक ज़माना ये था, क्योंकि आपको शायद पता नहीं है कि मेरे पास बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के फ़ोटोग्राफ्स का सबसे बड़ा कलेक्शन है।
जी।
या तो मुंबई के विजय सुरवड़े जी के पास है या फिर हमारे पास है।
बहुत खूब।
उसमें हम बाबा साहब के मुस्कुराते हुए फ़ोटो नहीं ढूंढ पाते थे।
जी।
अब आकर के कुछ दिन पहले से उनके कुछ मुस्कुराते हुए फ़ोटो हमारे सामने आए हैं। आओ हम आपको एक फ़ोटो के बारे में बताते हैं जो बाबा साहब ऐसे काठी लेकर के बैठे हुए हैं और मुस्कुरा रहे हैं। वो फ़ोटो हैमिल्टन स्टूडियो का है, फोर्ट बम्बई का। वहाँ पर एक दिन बाबा साहब अपने घर में थे, उनका मूड ठीक नहीं था। जो मिस्टर वाराले थे उनके अच्छे मित्र थे, वो उनके घर पर थे। सविता अंबेडकर जी थी और उन्होंने देखा कि आज बाबा साहब का मूड ठीक नहीं है, तो उन्होंने वाराले साहब ने कहा okay let's have some visit, थोड़ा आउटिंग करके आते हैं, तो बाहर चलते हैं।
जी।
तो फोर्ट का इलाका है वहाँ बम्बई में, जैसे दिल्ली का कनॉट प्लेस है।
जी।
तो वहाँ गए। वहाँ जब गए तो वराले साहब कहने लगे बाबा साहब एक फ़ोटो ले लेते हैं आपका। तो ठीक है चलते हैं। फ़ोटो में हैमिल्टन स्टूडियो में गए तो वहाँ उन्होंने एक एक करके आठ फ़ोटो लिए बाबा साहब के। वो आठ फ़ोटो में से छः फ़ोटो हमारे पास हैं।
जी।
तो उसमें आठ फ़ोटो इसलिए हो गए कि वो बार बार बोलते थे smile please, smile please, smile, तो बाबा साहब स्माइल नहीं दे पा रहे थे।
जी।
बाद में उन्होंने कहा भाई ये तो बड़ा गजब हो गया। वो बाबा साहब को वहाँ पर एक्चुअली वो कोट भी पहन कर नहीं गए थे, हाफ स्लीव्स का वो कमीज़ पहन कर गए थे।
अच्छा।
वो जो कोट पहना हुआ है उन फोटो में वो स्टूडियो का, हैमिल्टन स्टूडियो का ही है।
जी।
उसमें आप देखेंगे कोट के नीचे जो स्लीव्स है ना, वो स्लीव्स नहीं दिख रही, जबकि कोट में स्लीव्स दिख जाती हैं।
अच्छा। जी बिल्कुल।
वो टाई और चश्मा भी वो स्टूडियो का ही था, वो उसमें वो चश्मा भी वो नहीं है जो जनरली पहनते थे।
जी।
तो मगर जब आठ फोटो हो गए और नौवें फोटो पर सविता अंबेडकर जी ने कहा वराले साहब अगर आप कहें तो मैं कोशिश करूं इनको हंसाने की। कहने ठीक है कीजिए, तो बहुत अच्छी बात है, फ़ोटो हंसने का होना चाहिए। तो बाबा साहब क्या करते थे, उनके घर में एक उत्तर प्रदेश या बिहार के एक कर्मचारी थे और जो उनके वहीं आउट क्वार्टर में जो कोठी में बाहर कमरे बने रहते उन्हीं में रहते थे, और वो खैनी खाते थे, ऐसे करके ऐसे करके ये करते। तो बाबा साहब उसकी एक्टिंग करते थे, जब मूड में होते थे उसकी एक्टिंग करते थे। और वो मुंह में वो आदमी उसको सूरती को रखने के बाद अपनी घरवाली से कैसे बोलता था, कैसे डांटता था, तो बाबा साहब वो डायलॉग डायलॉग डिलीवरी भी करते थे। तो ये बाबा साहब का एक जब लाइट मूड में होते थे तो तब ये काम करते थे। तो माई जी ने सोचा, सविता अंबेडकर जी ने, कि क्यों ना मैं वो सीन इनके सामने पेश करूं, शायद इनकी हंसी निकल जाए। तो उन्होंने उसी तरीके से वो लिया, तंबाकू हथेली पर रखा और ऐसा करना शुरू किया और यूँ करना शुरू किया और यूँ कर गए। फिर जब उसने बोलना करा, बाबा साहब की हंसी छूट गई और हंसी छूट गई तुरंत उसको कैद, उस हंसी को कैद कर लिया। बड़े दुर्लभ चित्र हंसते हुए बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के मिलेंगे। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर से इसी से संबंधित एक और विचार है। किसी ने कहा, बाबा साहब वो उस आदमी की सब आलोचना कर रहे हैं, आप उसके बारे में कुछ नहीं कह रहे। सुनो, ये आलोचना करना बेकार का काम है, मेरे पास अच्छे काम करने के लिए समय है नहीं, मैं बेकार के काम के लिए कहाँ से समय लाऊं। तो बाबा साहब के जीवन में अपने समाज के दुखों को देख करके पीड़ित होने के अलावा कोई काम नहीं रहा। उसी को उन पर कहीं उड़ीसा में हमारे लोगों पर मार पड़ रही तो दर्द इनको होता था, तमिलनाडु में हमारे लोगों के घर जला दिए जाते थे, जलन इनको होती थी, हमारे लोगों को गुजरात में पीटा जाता था, उसका दर्द का एहसास बाबा साहब करते थे। कब में हंस लेते वो, कब में मुस्कुरा लेते। तो ऐसे महापुरुष जो वास्तव में महापुरुष थे, बनावटी महापुरुष तो नहीं थे, कागजी महापुरुष नहीं थे, सर्टिफिकेट के बल पर महापुरुष नहीं बने थे, अपने महानता के कार्य करके करोड़ों करोड़ों लोगों के जीवन में उजियारा लाने का काम करके वो महापुरुष बने थे। उन्होंने अपनी सारी हंसी हम लोगों की तरक्की में कुर्बान कर दी थी। आज उनके चेहरे पर जो हंसी नहीं आई, आज वो हमारे घर की खुशहाली बनी हुई है। ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की महानता का एक प्रमाण है। इन्हीं शब्दों के साथ आपका एक बार और धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।